देश में कोरोना की रफ्तार धीरे धीरे कम होती जा रही है पिछले महीने तक जहां लाखों की संख्या में कोरोना के मामले सामने आ रहे थे अब यह तादाद घटकर 30,000 से भी नीचे पहुच गई है स्वास्ते विभाग के आकड़ों के मताबिक देश में पिछले 24 खंटों में कोरोना के 27,000 से ज्यादा केस सामने आए हैं वही इस दोरान 347 लोगों की कोरोना से मौत हो गई है इससे पहरे 31 जनवरी को 22,000 से ज्यादा नए मामले सामने आए थे वही 20 जनवरी को 3,000,000 के करीब नए केस मिले थे ऐसे में जनवरी के तुलना में फरवरी में कोरोना के नए मामलों में काफी किरावट दर्श की गई है जो राहत की खबर है फिल्हाल देश में 4,23,000 से ज्यादा कोरोना मामलों का इलाद चल रहा है यह 6 जनवरी के बाद सबसे कम है वहीं देश में संक्रमन दर्भी खट कर 2.23 प्रतीशत पर पहुँच गई है इसके साथ है वाक्सिनेशन की बात करें तो देश में 172 करोड से ज्यादा लोगों को वैक्सीन की खुराक लग चुकी है अगर हम कोरोना के मामलों को लेकर देशी राजधानी की बात करें तो सोमवार को कोरोना के 586 नए मामले सामने आये थे जिसके बाद संक्रमंदर 1.37 फीसदी रह गई है इस दोरान 4 संक्रमितों को जान कमानी पड़ी दिली में कोरोना के कम होते मामलों को देखते हुए छोटे बच्चों के लिए भी स्कूल खोल दिये गए है पहले जहां 9 वी से 12 तक के स्कूल खोले गए थे अब नरसरी से 8 वी क्लास तक के लिए स्कूल भी खोल दिये गए है लंबे समय के अंतराल में स्कूल खोलने के बाद बड़े संक्रमित छोटे चात्र भी स्कूल पहुँचे थे इस दोना स्कूल भी कोरोना गाइडलाइन का पालिन करते हुए नजर आए आइनस रिपोर्ट